LibreOffice Base पर सुपोकन टिटोरियल में आपका इस्तक्बाल है। इस टिटोरियल में हम LibreOffice में Simple Form के बारे में सीखेंगे। यहां हम दर्जेल बातें सीखेंगे। Form क्या है? Wizard का इस्तमाल करते हुए Form कैसे बनाएं? अभी तक LibreOffice का इस्तमाल करते हुए हमने Database में Tables बनाने के बारे में सीखा जहां हम Data जमा करते हैं। लेकिन Database टेबल्स के अंदर हम Data कैसे दाखिल करें? एक तरीका है कि Tables की Cells में Data बरहरास्त टाइप करें जैसा कि हमने गुजिश्टा टिटोरियल में किया। यहां जल्दी और साथ ही साथ कम से कम Errors के साथ डेटा दाखिल करने के लिए एक और तरीका है और वो है Form का इस्तमाल करते हुए Form डेटा दाखिल करने और डेटा एडिट करने के लिए Front End या User Interface है। मसलन Simple Form टेबल में Fields पर मुश्टमिल हो सकता है। चलिए Library Database की मिसाल पर गौर करते हैं जिसे हमने गुजिश्टा टिटोरियल में बनाया है। लहादा Simple Form Books टेबल में Fields पर मुश्टमिल हो सकता है। और अब इस Form का इस्तमाल Books टेबल में डेटा दाखिल करने के लिए किया जा सकता है। चलिए सीखते हैं कि Form कैसे बनाएं। पहले Libre Office Base Program को शुरू करें। अगर Base Program खुला नहीं है तो हम नीचे Buying जानिब Start बटन पर क्लिक करेंगे। और फिर All Programs पर क्लिक करेंगे, फिर Libre Office Suite पर क्लिक करेंगे, और फिर Libre Office Base पर क्लिक करेंगे। अब Open an existing database file option पर क्लिक करें। Recently used drop-down box में हमारा Library database दिखाई देना चाहिए। तो अब इसे मुंतखब करें। और Finish के बटन पर क्लिक करें। अगर Libre Office Base पहले ही खुला है, तो हम सबसे उपर File menu और फिर Open पर क्लिक करके Library database file Library.odb को Open कर सकते हैं। मुतबादल तोर पर File menu में Recent Documents पर क्लिक करें और Library.odb को मुंतखब करें। अब हम Library database में हैं। लेफ्ट पैनल में database list में Forms आइकन पर क्लिक करें। नोट करें कि यहां नया Form बनाने के दो तरीके हैं। Create Form in Design View और Use Wizard to Create Form का इस्तमाल। दूसरे option पर क्लिक करें। Use Wizard to Create Form अब हम एक नई window देखते हैं जो कि Libre Office Writer window की तरह है। और इसमें सबसे उपर हम एक pop-up window देखते हैं जो है Form Wizard। Books Table पर मबनी अपना पहला Form बनाने के लिए इस Wizard के जरिये जाएं। बाएं तरफ 8 Steps का ख्याल रखें जिनके जरिये से हमें काम करना होगा। हम Step 1 पर हैं जो कि Field Selection है। और यहां दाएं तरफ पर Tables और Queries नामी drop-down से Tables Books मुंतखब करें। इसके नीचे बाएं जानिब हम Available Fields की एक फैरस्त देखते हैं। दाएं तरफ हम Fields in the Form देखते हैं। हमें सिरफ इन Fields को मुंतकल करना है जो हमें Form पर चाहिए। अभी के लिए Double Arrow Mark Symbols वाले बटन पर क्लिक करें। नोट करें हमने सारे Fields बाएं से दाएं मुंतकल कर दिये हैं। चुँके हमने Book ID फील्ड को इसके खुद के Numbers को खुदकार तरीके से तयार करने के लिए सेट किया है। हमें Form पर इसकी जुरूरत नहीं है। तो चलिए इस फील्ड को पीछे बाएं तरफ मुंतकल करते हैं। दाएं तरफ Book ID पर क्लिक करें और उस बटन पर क्लिक करें जिस पर एक Less Than का सिंबल है। तो अब सबसे नीचे Next के बटन पर क्लिक करके अगले मरहले पर जाएं। स्टेप 2 चुँके हम Simple Form बना रहे हैं तो अब के लिए इस स्टेप को छोड़ दें और बराहरास्त Next के बटन पर क्लिक करें। हम स्टेप 5 पर हैं, Arrange Controls ये भी नोट करें कि हम बैक्राउंड में एक Orange बैक्राउंड में Books Table देख सकते हैं। Arrangement of the Main Form नामी लेबल के नीचे चार आइकन्स पर क्लिक करें। जैसे ही हम क्लिक कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि लेबल्स जैसे टाइटल, मुसनिफ वगेरा नामी टेक्स्ट बॉक्सिस की तरतीब बदल रही है। Columnar Labels Left नामी पहली तरतीब का इस्तमाल करें और पहले आइकन पर क्लिक करें। यहां Labels बाएं तरफ और टेक्स्ट बॉक्सिस दाएं तरफ हैं, एक आम कागज के फॉर्म की तरह। अब आगे बढ़ने के लिए Next के बटन पर क्लिक करें। हम Set Data Entry नामी Step 6 पर हैं। अभी के लिए हम इस Step को छोड़ देंगे और अगले मरहले पर जाएंगे। Step 7 Apply Styles Note करें कि जैसे जैसे हम List Box के हर कलर को क्लिक करते हैं, वैसे ही विंडो का Background कलर बदल जाता है। इस पर क्लिक करने से Eyes Blue मुंतखब करें। अब आखरी मरहले पर जाते हैं। Step 8 अब आप Form को नाम दें। हम अपनी मर्दी के नामों को इस्तमाल कर सकते हैं। लेकिन अब के लिए Text Box में वजाती नाम Books Data Entry Form लिखें जो की Name of the Form लेबल के नीचे है। अब, How do we want to proceed after creating the Form? पहला, Work with the Form मतलब हम Data Entry के लिए Form का इस्तमाल करना शुरू करेंगे। Form का Design तबदील करने के लिए हम Modify the Form मुंतखब कर सकते हैं, जिसे हम बाद में देखेंगे। अभी के लिए हमने कर दिया। तो सबसे नीचे Finish बटन पर क्लिक करें। अभी हमने Window Title पर Books Data Entry Form नामी अपना पहला Simple Form बना दिया है। नोट करें कि Text Boxes values से भर गये हैं, जैसे An Autobiography, जवाहरलाल नहरू वगेरा। ये values कहां से आई हैं। हमने इन values को Base Tutorial के पिछले हिस्से में बराहरास्त Books Table में टाइप किया था। अब ये Form Data Entry के लिए इस्तमाल करने के लिए तयार है। हर value पर जाने के लिए Tab Keys पर क्लिक करें। नोट करें कि Form दूसरी किताब की मालूमात दिखा रहा है। अब टाइटिल Conquest of Self है। हम हर किताब की मालूमात पर भी जा सकते हैं। दूसरी सूरत में Black Triangle आइकन पर क्लिक करके Record मुंतखब कर सकते हैं। जो सबसे नीचे Form Navigation Toolbar में दाएं तरफ इशारा करता है। नोट करें कि Record Number 3 of 5 यहां दिखाई देता है। नोट करें कि Base Tool Tips जाहिर करता है जब हम अपना करसर इन सिया एरो आइकन पर रखते हैं। First Record, Previous Record, Next Record और Last Record। हम इनका इस्तमाल करते हुए Records में यहां वहां जा सकते हैं। अब हम Libre Office Base में Simple Form पर इस टिटोरियल के इफ्तिताम पर आ गये हैं। मुक्तसर में हमने सीखा Form क्या है। Wizard का इस्तमाल करते हुए Form कैसे बनाएं। Spoken Tutorial Project Talked at Teacher Project का हिस्सा है। जिसे हुकुमत हिंद के MHRD वजारत के कौमी खौंदगी मिशन ने ICT के जरिये हिमायत की है। इस प्रजेक्ट की महवनत Spoken Tutorial.org ने की है। इस पर मजीद मालूमाद दर्जे लिंक पर दस्तियाब है। इस टिटोरियल का तरजमा और सदाबंदी मैंने यानि वजाहत अहमद ने की है। हमारे साथ शरीक होने के लिए बहुत शुक्रिया।